सूप्रभाद मेरे कक्षातीन के चात्रों आज हम पढ़ेंगे पाठ पाँच पंडित जी और ठक आपकी पुस्तक कल्पवरिक्ष से भोलानाथ पंडित एक बहुत भोले और इमानदार आदमी थे एक दिन उनके यजमान ने उन्हें एक बक्री दी कहकर कि यह है उनके और उनके बच्चों के लिए काम आएगी पंडित जी बक्री को कंधी पर रखकर गाव की ओर चलते हैं लेकिन तीन धूर्थ ठक पंडित जी के भोले पन का फाइदा उठाने के लिए कहते हैं उनके कंधी पर कुथा रखा हुआ है बक्री नहीं बोले नात को उनकी बात पर विश्वास हो गया और वे बक्री को वही छोड़ यजमान के घर वापिस गए ठगों ने उनकी बक्री को उठा लिया और वहां से भाग गए बच्चों इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें सदा अपनी बुद्धी से काम लेना चाहिए धन्यवाद